दोस्तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा वाटसप नमबर ड्लीट कैसे करते हैं अगर आप किसी का भी वाटसप नमबर अपने वाटसप से ड्लीट करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को लाश्ट तक पूरा देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर वाटसप को ओपन कर लेता हूँ और आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ जैसे कि यहाँ पर आप होम पेज में एक नमबर देख सकते हैं अगर आप यहाँ पर होम पेज से इसे ड्लीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कुछ समय के लिए अपना गुटा होल्ड करते हैं और यहाँ पर उसके बाद ड्लीट पर टच करते हैं तो यहाँ पर एक pop-up आ जाता है अब यहाँ पर ड्लीट चैट पर क्लिक करने के बाद आप यह समझते होंगे साइद अब हमारे वाटसप से यह नमब सबसे ड्लीट किया था अभी भी वो यहाँ पर दिखा रहा है अब इस नमबर को पर्मनेटली ड्लीट करने के लिए आपको यहाँ पर इस नमबर पर एक बार क्लिक करना है अब यहाँ पर इस नमबर की जो चैट है वो ओपन हो चुकी है आपको यहाँ पर अब थ्री डोट पर टच करना है जैसी आप यहाँ पर 3.4 पर टच करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने यह पर पॉप अ जाएगा अब आपको यहाँ पर व्यू एड्रस बुक पर टच करना है यह नमबर आपके फोन की address book में open हो जाएगा और अब आपको यहाँ पर ऊपर 3 dot पर टच करना है उसके बाद आपके सामने यह pop-up आजाएगा अब आपको यहाँ पर Glit Contact पर टच करना है जैसे आप यहाँ पर Glit Contact पर टच करेंगे तो नीचे की तरफ यहाँ पर अगर आप ध्यान देंगे एक pop-up आजाएगा आपको यहाँ पर अब Glit पर टच करना है अब यहाँ पर यह जो नंबर है वो पर्मानेटली वाटसप से Glit हो चुका है अब हम यहाँ से बैक कर लेते हैं दोबारा हम यहाँ से बैक करते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे वाटसप एप के होमपेज से तो पहले ही हमने नंबर ड्लीट कर दिया था अब अगर हम यहाँ पर चैट के आइकन पर टच करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहां से भी हमारा वू वाट्सप नमबर ड्लिट हो चुका है उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए अपने सभी दोस्तों में सेर कर दीजिए और हमारे चैनल टेक्निकल जिलसाथ को सबस्क्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए हमारी यह वीडियो देखने के लिए आपका तहए दिल से सुक्रिया